तो कियाल चाल सा स्रियाकाल मैं हूँ नियौन मैन और आज हम फिर से बात करने वाले अमित भडाना के बारे में तो भाई अभी कुछ दिनों पहले मैंने एक डीटेल्ड वीडियो बनाये था बाउट अमित भडाना वर्सिस बीबी की वाइन्स बैसिकली अमित भडाना बहुत सारे स्टोरीज अपलोड किये था इंडिरेक्ली बीबी के तरफ टारगेट करते वे उसके बाद वो अपने इंस्टेगराइम लाइफ स्ट्रीम में भी थोड़ा सा बात किये थे इसके बारे में उसके बाद भी भूवन बाम के तरफ से कोई र आश तक जरूर देखना इस वीडियो को तो अपने फर्स्टोरी में उन्होंने एक मीम रिपोस्ट किया आप मीम को पॉस करके रीट कर सकते हो बेसिकली इस नेगिटिव मीम अगेंस्ट अमित भडाना तो इसमें उन्होंने रिप्लाइ किया यही काम करते हैं ये लोग पैस से नहीं गलत रास्ते से आगे बढ़ना है नेक्स्ट वनोंने लखा जैसे ही मैंने इनकी स्टोरी डाली उस दिन हसल वाले का मैनेजर और उसके चमचे कुछ यूटूबर आक्टिव हो गये पेड मीम फेक डिसलाइक फेक कमेंट्स यही तो आता है इनको मैंने पिछले दो स साल में एक नेगिटिव मीम नहीं देखी थी लेकिन अचानक से यह सब स्टार्ट यह इनकी स्ट्राटेजी कैमरा पर कुछ नहीं बोलेंगे पता है ना बाद में अंजाम गलत होगा तो पीछे से करते हैं वार पिछले तीन साल से जेल रहा हूं इनकी यह चाला किया मैं हमे उनका जो टैगलाइन हसल करो बसर नहीं उसी को वो रेफर कर रहें एनिवेज चलिए और स्टोरिस देखते हूं के बॉलिवुड वाले तो यूही बदनाम है असली बुली हराइस डिप्रेस तो यह लोग करते हैं इनसे कोई नंबर में आगे निकल जाए इनको येस सर ना बोले इनको फॉलो ना करे तो ये डिक्टेटर बन जाते हैं मैं भी उस मिट्टी का बना हूँ मर जाओंगा पर तुमारे सामने नहीं जुकूंगा लगे रहो करते रहो अपना टाइम और पैसे बरबाद क्रिटिसिजम और हेट में फरक होता है परसनल अटाक कराते थे जि फैलाओ अपने उपर ध्यान दो लेकिन नहीं इनको तो बदनामी करके दूसरों को परिशान करना है इन्हें पता है अब आसा नहीं है भडाना को पकड़ पाना इसको सब घेर लो दुश्मन के दुश्मन को ये दोस्त बनाते हैं बस मकसद एक कैसे भी भडाना की ग्रोथ एक एक बात सच बहुत कहानी है जो आप तक नहीं पहुचती क्योंकि ये कैमरा पर बहुत अच्छे हैं पीट पीछे बुली करते हैं हम तो अलग मिटी के बने हैं और कोई होता तो बेचारा मर ही जाता है इनके प्रेशर में आकर मेहनत खराब करते हैं सीधा दिमाग पर व पेजेस के बारे में जो इनके ओपर मीम्स वगेरा बनाते हैं, वो कहें मीम मैं भी देखता हूँ, हस्ता भी हूँ और इनकी क्रियेटिविटी को बेहत पसंद करता हूँ, आत्माम विश्वास में मैंने सारी मीमर्स को थैंक यू भी बोला है, लेकिन ये जो बिकाव लोग है इनकी क्रियेटिविटी का दीन इमान दो रुपे का है, मुझ में पैसा नहीं है क्या? मैं नहीं करा सकता नेगेटिव मार्केटिंग? नहीं, मुझ में और इनमें कोई फरक नहीं रह जाएगा, फिर नेक्स दो स्टोरीज में उन्होंने कुछ मेसेज़ दिखाया by a person, और फिर उसी बंदे का दो साल पुराना एक मेसेज दिखाया, आप पॉस करके रीट कर सकते हो, फिर एक कोट शेयर किया, अकेले खड़े रहने का साहस रखो, चाहे सारी दुनिया आपके विरोध में क्यों ना हो? Now as the last time BB अभी तक कुछ भी रेस्पॉंड नहीं किये अपने end से, in fact आज उनका birthday तो वो post किये and of course वो अपना birthday ही celebrate कर रहे होंगे, और हाँ जैसे कि मैंने अपने वीडियो के स्टार्टिंग में का था कि अमित भड़ाना मेर को भी indirectly target करते वे एक स्टोरी अप्लोड किये, उन भी दिखाओ, नफरत बहुत दिखादी, self-respect बनाओ, dignity बहुत गवादी, so first of all वो बात किये, अच्छे बुरे का certificate मत बाटा करो, तो मैं इस चीज़ को यही पर clear कर देना चाहता हूं, कि मैं अपना opinion भी नहीं देता हूं वीडियो में, तो I am no one कि मैं certify करू किसी को कि वो अ बात कर रहे हैं, जब बीबी के तरफ से मेरे को merchandise आया था, and I was really happy about it, and if you think इस अच्छे से gesture के वज़े से मैं अपने वीडियो को effect होने देता हूं, that's totally wrong and यह बिल्कुली false allegations है, as I said before, मैं बस news को present करता हूं, opinions मेरे audience खुद से form करते हैं, then उनने कहा, प्यार भी दिखाओ, नफ वीडियो negative, so yeah, that's pretty much it, यही था मेरा response to his story, वो अपने millions of followers के सामने ऐसा story डाले, तो मेरे को भी response करना बनता था, यार, मेरा भी जो point of view है, आप लोग के सामने लाना था, इन चीजों को clear out करना था, बाकि जो दूसरे stories मैंने दिखाया, Amit बढ़ाना का, उसके उपर आपका क् comment section में बताना, so yeah, यह भी just a short dedicated video था on this topic, इस पे कुछ response वगेर आता है, तो I will definitely let you know, तो मेरे channel को ज़रूर subscribe करके रख लेना, वीडियो पर support दिखाने के लिए आप बस एक like भी कर सकते हो, so yeah, thank you so much for watching this video, मिलते हैं next video में, till then,